योग क्रांती परिवार के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है हमेशा की तरह एक बार पुनहा मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूँ योग की एक नई जानकारी लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर ले साथी साथ लाइक करें, सेयर करें और कमेंट भी करें वेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारी जानकारी आपको सही समय पर मिल सके 12 जगए पर योग की विकिंसी आई हुई है, एक तरब जगए का नाम दिया है दूसी तरब केटिग्री बताई गई है, आप कौनसी केटिग्री में है, उसी के अंदर गत आपको फॉर्म डालना है यह 12 इस्थान हैं, पंचकुला Σेक्टर 9, पंचकुला सेक्टर 16, पंचकुला सेक्टर 20, रामगर्ण, नेटवल, रहना, फ्रोजपुर, रामपुर जंगी, कजियाना, मंधाना, थन्ड़ॉक, टिक करभोज यह 12 इस्थान है यह लेटर जारी किया गया है District Eye Society पंचुकला हर्याना के द्वारा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पद का नाम है योग इंस्ट्रक्टर 12 इस्थान कहां कहां पर है मैं आपको बता चुका हूँ अगर हम बात करें Qualifications की तो कहा गया है यदि आपने 10 प्लस 2 के बाद योग वेलनेस इस्ट्रक्टर का प्रमाणपत्र लिया है तब आप यहाँ पर आविदन कर सकते हैं 18 साल से लेकर 42 साल तक के व्यक्ति यहाँ पर आविदन कर पाएंगे Local Candidate को वरीता दी जाएगी Salary आपको 8000 रुपे पर मंथ मिलने वाली है Interview की Date यहाँ नहीं बताई है Interview की सारी जानकारी आपको इनकी वेबसाइट पर आगामी समय में मिल जाएगी लेकिन interview का जो समय है यहाँ नहीं नीचे बताया हुआ है कि 10 बज़े से आपका जो है interview होने वाला है लेकिन Date नहीं बताई है यदि आप यहाँ पर आविदन करना चाहते हैं तब आप इनकी द्वारा बताएगे instruction को जरूर पढ़ लें ध्यानपूरबग तब ही आप यहाँ पर आविदन करें नीचे description box में मैंने एक link दे दी है जहां से आप इनका आविदन form डाउनलोड कर सकते हैं साथ ही आप इनका official notification भी डाउनलोड कर सकते हैं आविदन form जमा करने की अंदिम्तिती है 11.1.2021 सामको 5 बजे से पहले इनका address है district ayurvedic office near youth hostel sector 3 पंचुकला यहां पर आप जाकर के भी जमा कर सकते हैं और आप post के माद्यम से भी जमा कर सकते हैं समय समय पर इनकी official website जरूर देखते रहें यदि आपको कोई भी दिक्कत है तब आप इनके दिये गए नमबर पर संपर्क भी कर ले अभी के लिए बसतना ही धन्यवाद